यूपी बोर्ड क्लास एट महान बिक्कित्व का चैप्टर नम्बर चौदा है चट्र साल सबसे पहले हम लोग इस चैप्टर की जो महत्पुड पाट का सारांस उसको पढ़ेंगे चत्र साल और्चा के राजा चंपत राय के पुत्र थे इनकी माता का नाम सारंदी था पिता ने इनको रानी के साथ माय के भिज़ दिया और चाड़ वर्स तक वे वहीं पर रहें, साथ वर्स की अवस्ता में इनकी सिच्छा प्रारम्भुई और तीन वर्स में एक कुसल सैनिक बन गए सुला वर्स की अवस्ता में इनके माता पिता का स्वरगवास हो गया, इन्होंने अपने बड़े भाई से मिलकर, बुंदिल खंड का राज जदोबारा तापित करने की योजना बनाई अपनी माता के जेवर को बेच कर तीन सो सैनिकों की एक सेना तयार करके इन्होंने कुसलता से युद्धे करना प्रारंप कर दिया उनके सासन में प्रजा सुकी थी भूसर और लाल कभी इनके दरबार में थे वे बिद्वानों तो था कभीयों का आदर करते थे सन 1731 में 83 वर्ष की आयू में इनकी मृत्य हो गई इन्होंने अपनी समस्त जीवन देश तता जाती की भलाई में लगा दिया चत्र साल भारत माता की बीर तता महान संतान थे इस पार्ट से में यह सिच्छा मिलती है कि जीवन की सफलता करतब पारारता में है अब आएए देखते हैं चेप्टर के महातपूर प्रस्ण है अब भ्यास को पहला प्रस्ण है चत्र साल का जन्म कब और किस वातावरण में हुआ था तो उत्तर में लिकेंगे यहां पे आपकर लिजेगा चत्र साल ठीक है चत्र साल का जन्म सन्व 1648 सिस्भी में पहाडी तथा जंगली प्रस्ण के वातावरण में हुआ प्रस्ण नमबर सेकंड है चत्र पती सिवाजी ने चत्र साल को क्या उपदेश दिया उत्तर में लिकेंगे चत्र पती सिवाजी ने चत्र साल को उपदेश दिया कि बीरता से लड़ो लालज कभी मत करो और धर्म कभी मत करो और किसी धर्म या जाती से द्वेश ना करो प्रेश नमबर तीन है चत्र साल की प्रसंसा में किस कभी ने कभी ताय लिखी तो बेर इंपॉर्णन क्वेश्चन है चत्र साल की प्रसंसा में कभी भूसर ने कभी ताय लिखी प्रेश नमबर चार है औरंग जेव चत्र साल को क्यों ना हरा सका उत्तर में लिखेंगे क्योंकि चत्र साल के लड़ने का ढंग बहुत कुसल पूर था ये और उनके बाई सेना का संचालन करते थे ये पहाडी प्रदेशों में भी सबी में भी कुसलता से लड़ते थे इन इस्तानों की इने विशेज जनकारी थी प्रेश नमबर पाच है चत्र साल का राज्य परबंद कैसा था उत्तर में लिखेंगे चात्र साल का राज्य प्रबंद बहुत उत्तम और प्रजा कोशो की बनाने वाला था कोई ब्यक्ति यदी स्त्रियों के साथ दूर बिहार करता तो उसे कठोर धंड देते थे सारा राजकाज इनी की आग्या से चलता था प्रतियक ब्यक्ति चाहे वा कितना ही छोटा हो इनसे मिल सकता था यह सबकी बिंति और बात ज्यान से सुनते थे तता सबकी सहायता करते थे है इसी के साथ यह चैर्टर आपका कंप्लीट होता है असला करते आपको वीडियो भसंद आई होगी अगर आपको वीडियो अच्छे लगी तो इसको लाइक करेगा चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा मिलते एक नए वीडियो में तब तक के लिए न